आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो, उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello Everyone, हमारा आज का प्रशिन है फलकों वाले तीन पासों को एक साथ फैंका गया इसकी प्राइकता क्या है कि सभी पासे एक ही संख्या को दर्शाते हैं हमारे पास जो विकल्प तिये गए हैं यह है पहला विकल्प, दूसरा विकल्प, यह है तीसरा विकल्प और यह है चौत्था विकल्प आईएब हम इस प्रशिन को हल करते हैं जैसा कि हम जानते हैं एक पासे पर कुल 6 फलक होते हैं एक पासे पर 6 फलक होते हैं तो जो हम तीन पासों को एक साथ फैंकते हैं तो उसके जो कुल परिणाम है वे बराबर होंगे, कुल परिणाम बराबर है, 6 की घात 3, मतलब जितने उसके उपर परिणाम होते हैं और जितनी वारों से फैंका गया है तो 6 की घात 3 बराबर होता है 216 के, तो यहां से अब कहा ग अनुकूल परिणाम बराबर है सभी पासे जो है वो एक ही संख्या को दर शा रही है तो परिणाम होंगे 1,1,1 2,2,2 3,3,3 4,4,4 5,5,5 और यहां पर 6,6 तो हमारे पास जो अनुकूल परिणाम है वे बराबर है 6 के अब हमें प्राइक्ता ग्याद करनी है तो प्राइक्ता बराबर होती है प्राइक्ता बराबर है अनुकूल परिणाम वटे कुल परिणाम तो यहाँ पर अनकूल परिणाम जो है वो 6 के बराबर है और कुल परिणाम 216 के बराबर है तो यहाँ पर 6 वटे 216 को जब हम काटते हैं तो यह बन जाएगा 1 वटे 36 जो कि हमारा उत्तर है और यहाँ से हमारा जो विकल्प सही हो रहा है वह है विकल्प नंबर 2. Thank you.